दोस्तों, अगर आपने ctet july 2024 का एग्जाम दिया है तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट है ओएमआर शीट को लेकर के, जैसा कि बहुत से बच्चों से ओएमआर शीट पे कुछ ना कुछ मिस्टेक हुई है, या तो बब्बल फिल करने में, या किसी बच्चे ने ओएमआर शीट पर जो है अपना रोल नंबर लिखा है बट बब्बल नहीं फिल किया है, या फिर आ, रोल नंबर लिखने में मिस्टेक हुआ है, बब्बल सही किया है, तो उनके यही कमेंट आ रहे हैं लैंग्वेज को लेकर के और जो है बुकलेट कोड को लेकर के। बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट है कि मैम हमारा रिजल्ट रुकेगा तो नहीं, रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, जबकि उनके मार्क्स अच्छे खासे हैं, 90 प्लस हैं, 100 प्लस हैं। उनका कहना यही है कि मैम मेरे इतने नंबर हैं, क्या मेरा रिजल्ट रुकेगा? तो इस पर हम लोग जो है डिटेल में जानने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो जो अभ्यर्थी जनरल हैं या फिर ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, पीडब्ल्यूडी हैं, तो उनके पासिंग मार्क्स कितने हैं, कितने पर जो है आप क्वालिफाई माने जाएंगे। अगर हम जो आ, इस टाइम की बात करें यानी 2024 आ, में क्या अपडेट है इसको लेकर के सब कुछ डिटेल में जानेंगे और जो कुछ भी जानेंगे दोस्तों ऑफिशियली जानेंगे। दूसरा यहाँ पे कॉमन नंबर को लेकर के बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट है कि मैम कितना जो है कॉमन नंबर हमें मिल सकता है, तो सब कुछ डिटेल में जानने वाले हैं। बने बने रहिएगा आप सभी वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करेंगे आपके ओएमआर शीट को लेकर के। यहाँ बात कर लेते हैं कि इसको लेकर के क्या है, आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों देखिए, जिनके पर भी ओएमआर शीट पर अगर आप सभी के मिस्टेक हुई है तो आपने देखा होगा कि जब आपकी आंसर की यानी ctet की जो आंसर की जारी की गई है 24 से लेकर के 27 तक वेबसाइट पर उपलब्ध थी, आप लोग अपना आंसर की के साथ जो है ओएमआर शीट को देख सकते थे। तो अगर आपने चेक कर लिया होगा यानी 24 से 27 के बीच आपने अपना ओएमआर शीट देख लिया होगा तो आपकी जो है रिजल्ट तो नहीं रुकेगा, रिजल्ट आपका आएगा ही, क्योंकि अगर आपके ओएमआर शीट में मिस्टेक होती तो आपका वो जारी नहीं किया जाता, आपका रिजल्ट आएगा। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, जैसे कुछ बच्चों ने जो लैंग्वेज वाले पेपर थे उसमें कुछ फिल करके हिंदी की जगह, मान लीजिए हिंदी फर्स्ट उनकी है तो उन्होंने हिंदी फर्स्ट की जगह हिंदी सेकंड को सॉल्व कर दिया है। बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने इंग्लिश फर्स्ट फर्स्ट था उनका तो इंग्लिश फर्स्ट की जगह इंग्लिश सेकंड को सॉल्व कर दिया है। तो इस तरह की अगर गलती आपने की है तो तीस नंबर जो है आपका इधर उधर होने ही वाला है। ऐसा नहीं आपका रिजल्ट इसको लेकर के नहीं रुकेगा, लेकिन आपका नंबर जो है देखने को मिलेगा जिस तरह से आपने जो गलती की है। बाकी दोस्तों बहुत से बच्चों के कमेंट है कि जैसे जो चार आ, चार आपका ऑप्शन दिया रहता है उसमें से बहुत से बच्चों ने गलती से दो दो ऑप्शन जो है वहाँ पे बब्बल फिल कर दिया है, तो उनके भी कमेंट आ रहे हैं कि मैम एक क्वेश्चन में मैंने दो बब्बल फिल किया है तो क्या मेरा रिजल्ट रुकेगा या नहीं रुकेगा। तो दोस्तों देखिए, इसको लेकर के आपका रिजल्ट तो नहीं रुकेगा, हाँ आपका ये जो नंबर होगा ना यहाँ पे ये कट जाएगा, मीन्स आपका नंबर यहाँ नहीं मिलेगा अगर आपने एक से ज़्यादा बब्बल किया है तो।
तो ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है दोस्तों। रिजल्ट आप सभी का नहीं रुकेगा, इस चीज़ को मानिएगा, क्योंकि पिछली बार भी ऐसे ऐसा ही था और आपका नंबर इधर उधर हो सकता है अगर आपने कोई गलती की है तो रिजल्ट आपका नहीं रुकने वाला है। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे अब हम लोग बात करेंगे आपका जो क्वालिफाइंग मार्क्स है, पासिंग मार्क्स है, ये रिजल्ट आप लोग देख पा रहे होंगे, इस तरह से आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, नोट करके जो दिया गया है ये ऑफिशियली है, ctet की तरफ से जारी किया गया था, आपके नोटिफिकेशन में भी मेंशन है, candidate securing 60% and above marks will be considered as CTET qualified. School managements, government, local bodies. यहाँ पे देखिए बहुत से बच्चों का कहना, कहना रहता है 60%, जैसा कि इनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है नोटिफिकेशन में मेंशन किया हुआ है, तो इसको लेकर के उनके डाउट बन जाते हैं कि मैम 60% दिया है तो क्या हम जो है 55% पर क्वालिफाई होंगे या नहीं होंगे। तो इसको अभी पूरा पढ़ लेते हैं, उसके बारे में बात, उसके बाद जो है इसके बारे में पूरा डिटेल जानते हैं। Candidate securing 60% and above marks will be considered as ctet qualified. School managements, government, local bodies, government aided and unaided may consider giving concession to persons belonging to SC, ST, OBC, differently abled persons, etc. in accord, accordance with their extant reservation policy. अगर आप जो है ctet का एग्जाम दे रहे हैं तो 60% पर जो है आप क्वालिफाई माने जाएंगे, यानी अगर आपका जो है 90 प्लस नंबर है, ठीक है। दूसरा, अगर आप जो है यहाँ पे साफ तौर पे बताया गया है दोस्तों, देख सकते हैं एससी, अगर आप जो है एससी, एसटी, ओबीसी या फिर डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है तो आपको जो है वहाँ रिजर्वेशन मिलने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 55% पर जो है आप लोग क्वालिफाई होते हैं, यानी 82 पर। तो ये आपका है। अगर आप जो है ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, पीडब्ल्यूडी हैं, तो आप जो है अगर 82 नंबर लाते हैं, 55% लाते हैं, तो आप जो है यहाँ पे क्वालिफाई माने जाएंगे। और अगर जो है आप जनरल में हैं, यूआर से हैं, तो आप जो है 60% पर क्वालिफाई माने जाएंगे, यानी 90 पर। अब यहाँ पे बात आती है, बहुत से बच्चों के कमेंट आते हैं कि मैम क्या जो है अगर हम 82 जनरल, जनरल वालों का सभी का इक्वल होता है, चाहे अपने स्टेट में हो या फिर अदर स्टेट में हो। अब जो है यहाँ पे जो 82 वाले अभ्यर्थी हैं, ओबीसी, एससी, एसटी वाले हैं, जो फीमेल कैंडिडेट हैं, इसको भी लेकर के हम लोग बात करेंगे, तो उनका ये रहता है कि हमारा 82 प्लस है तो क्या हम अप्लाई कर पाएंगे अदर स्टेट में या किसी सेंट्रल की कोई वैकेंसी आ रही है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपका इतना नंबर बन रहा है तो अपने स्टेट में तो आप अप्लाई कर लेंगे, लेकिन किसी अदर स्टेट में नहीं अप्लाई कर सकते हैं जब तक कि किसी अदर स्टेट के लिए आपका 90 प्लस होना चाहिए ctet में। क्योंकि किसी अदर स्टेट में जब आप अप्लाई करते हैं तो रिजर्वेशन जो मिलता है वो सिर्फ आपके स्टेट में मिलता है, किसी अदर स्टेट में नहीं मिलेगा, वहाँ पे आपको जनरल में काउंट किया जाता है। तो उसके लिए आपका 90 प्लस होना चाहिए। सेंट्रल की भी कोई वैकेंसी आ रही है, जैसे केवीएस है, ये सारी वैकेंसियां हैं, तो यहाँ पे जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन किसी अदर स्टेट में जाने के लिए आपको इतना जो है यानी 90 प्लस होना चाहिए। बाकी जनरल की क्या बात करें, जनरल का सबका सेम होता है, चाहे अपने स्टेट में हो या फिर अदर स्टेट में हो, उनको 90 प्लस ही होता है। फीमेल की बात करें, बहुत से बच्चों के कमेंट आते हैं फीमेल में कि मैम मेरा इतना नंबर है तो हमें रिजर्वेशन मिलेगा। आपका भी यही है, सेम प्रोसेस है। जैसा कि आपने देखा होगा कि बिहार में जो वैकेंसी आई थी T R E one point zero, T R E two point.
इसमें ये था कि वहाँ पे बिहार में जो है फीमेल को पचास परसेंट आरक्षण मिला हुआ है, तो जो अदर स्टेट की फीमेल है ये था कि वो भी उन्हीं फीमेल के साथ जाएंगी। तो उनका ये था कि हम भी जो है बयालीस, अगर बयासी प्लस नंबर है यानी बयासी और नब्बे के बीच में है तो हम भी जो है उसके लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर हमारा नाइन्टी प्लस नहीं है तब भी जो है हम उस भर्ती में बैठ सकते हैं। मगर यही हुआ था जिसकी वजह से फिर सिलेक्शन के बाद जो है उन उन फीमेल कैंडिडेट्स को जो है फिर से वहाँ से निकाल दिया गया, बाहर कर दिया गया। तो आप लोग को ऐसी गलती नहीं करनी है। अगर जो है आपका नाइन्टी प्लस है तभी जो है आप अप्लाई करिएगा किसी भी भर्ती में, वरना फिर जो वही होगा कि आप सारा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद वहाँ तक पहुँचने के बाद आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आपको दे दी है दोस्तों, आपका रिजर्वेशन को लेकर के, क्वालिफाइंग मार्क्स को लेकर के, ओएमआर शीट को लेकर के। दूसरा यहाँ पे कॉमन नंबर को लेकर के बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहा है कि मैम कॉमन नंबर कितना मिल सकता है। तो दोस्तों देखिए, जैसा कि चैलेंज हुआ है आपका चार से पाँच क्वेश्चन पर, अगर मैंने एक वीडियो के माध्यम से भी बताया था कि अगर जो है इनकी तरफ से एक्सेप्ट किया जाता है तो आपका एक दो नंबर जो है बढ़ने का पूरा चांस रहता है। और भले हम ये नहीं कर सकते कि चारों पाँचों क्वेश्चन पर जो है वो चेंज कर देंगे, बट एक दो क्वेश्चन पर तो करना ही करना है उनको। तो आप एक दो नंबर की पूरी उम्मीद लगा सकते हैं और बढ़ेगा तो सबका। अगर मान लीजिए मेंस में, अगर मेंस में जो है जो क्वेश्चन पाए जाते हैं तो वो सभी बच्चों के बढ़ेंगे, प्लस होंगे। अगर जो है लैंग्वेज में पाए जाएंगे इस तरह के, अगर आंसर की चेंज होती है तो वो सिर्फ लैंग्वेज वालों के ही नंबर बढ़ेंगे, वो वहाँ पे सबके नहीं बढ़ेंगे। तो ये थी दोस्तों इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है। बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे थे इसको लेकर के, ओएमआर शीट को लेकर के आ रहे थे, तो बुकलेट यहाँ पे जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसको लेकर के, कॉमन नंबर को लेकर के। तो I hope कि आप सभी के ये डाउट क्लियर हुए होंगे। बाकी आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, Wisdom Master चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुँचती रहे। Thank you.